क्या दोस्तों आप भी गूगल पे के ऐप से पैसे ट्रांसफर करना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता कि गूगल पे के ऐप से पैसे कैसे ट्रांसफर किए जाते हैं? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे गूगल पे के ऐप से पैसे ट्रांसफर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों गूगल पे के ऐप से पैसे ट्रांसफर करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल पे का ऐप ओपन करना पड़ेगा। तो ये रहा गूगल पे का ऐप, इसके ऊपर क्लिक करके गूगल पे के ऐप को ओपन कर देंगे। गूगल पे का ऐप ओपन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। और दोस्तों आपने अगर गूगल पे में अभी तक अपना अकाउंट नहीं बनाया है तो इसके ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है, तो उस वीडियो का लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। उसके बाद आप यहाँ पर अपना अकाउंट सेटअप कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको गूगल पे में अपना बैंक ऐड करना पड़ता है। अगर आपके गूगल पे में आपका बैंक ऐड नहीं होगा तो आप किसी को भी पैसे ट्रांसफर नहीं कर सकते। अभी हमारे इस गूगल पे के अकाउंट में हमारा बैंक अकाउंट ऐड है, इसलिए मैं यहाँ पर आपको पैसे ट्रांसफर करके दिखाऊंगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप कैसे Google Pay Se Paise Transfer कर सकते हैं। तो दोस्तों गूगल पे के ऐप से पैसे ट्रांसफर करने के लिए आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे। जैसे कि पहला ऑप्शन आपको मिलेगा स्कैन एनी क्यूआर कोड। तो दोस्तों अगर आपको किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके पैसे ट्रांसफर करने हैं तो आपको यहाँ पर क्यूआर कोड के ऊपर क्लिक करके उसको स्कैन करके पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन आपको मिलेगा पे कॉन्टैक्ट। अगर दोस्तों आप किसी भी कॉन्टैक्ट को अपने मोबाइल में जो रजिस्टर है उसको पैसे सेंड करना चाहते हैं तो पे कॉन्टैक्ट की मदद से आप सेंड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों पे फोन नंबर का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों पे फोन नंबर में आपको किसी भी पर्सन का मोबाइल नंबर डालना है। अगर उसका अकाउंट गूगल पे में होगा तो आप यहाँ पर पे मोबाइल नंबर से भी पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। और आपको ये फोर्थ वाला ऑप्शन मिलेगा बैंक ट्रांसफर का। अभी दोस्तों आप किसी भी बैंक में पैसे ट्रांसफर करना चाहते हैं गूगल पे से तो आपको यहाँ पर बैंक ट्रांसफर का ऑप्शन चुनना पड़ेगा। और उसके नीचे दोस्तों आपको पे टू यूपीआई आईडी का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों पे टू यूपीआई आईडी की मदद से भी आप किसी की भी यूपीआई आईडी ले सकते हैं और यहाँ पर पे टू यूपीआई आईडी के जरिए भी पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। उसके बाद सेल्फ ट्रांसफर का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा। सेल्फ ट्रांसफर में क्या होता है दोस्तों, आपका समझो गूगल पे में दूसरा भी बैंक ऐड है तो आप इस बैंक अकाउंट से उस बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं, यानी कि खुद के ही दूसरे बैंक में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं, उसे सेल्फ ट्रांसफर कहते हैं। अभी दोस्तों मैं आपको बैंक ट्रांसफर के जरिए पैसे कैसे सेंड करते हैं ये बताने वाला हूँ। तो आपको सिंपल से बैंक ट्रांसफर के ऊपर क्लिक करना है। बैंक ट्रांसफर पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। अभी दोस्तों आपको यहाँ पर एंटर बैंक डिटेल मैनुअली का ऑप्शन मिलेगा और कॉपी पेस्ट बैंक डिटेल का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर एंटर बैंक डिटेल मैनुअली के ऊपर क्लिक करना है। एंटर बैंक डिटेल मैनुअली के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा और दोस्तों आपको यहाँ पर बैंक डिटेल डालने का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों आप जिसको भी पैसे सेंड करना चाहते हैं उसकी बैंक डिटेल आपको यहाँ पर फिल करनी है। जैसे कि आपको सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा अकाउंट नंबर का। तो दोस्तों आपको यहाँ पर उस बंदे का अकाउंट नंबर डालना है जिसको आप पैसा सेंड करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर री एंटर अकाउंट नंबर का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों ऊपर जो आपने अकाउंट नंबर डाला है वही अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर नीचे डालना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर आईएफएससी कोड का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको उस बंदे के बैंक का आईएफएससी कोड यहाँ पर डालना है।
उसके बाद जिस बंदे को आप पैसा सेंड करना चाहते हैं उस बंदे का नाम आपको यहाँ पर रिसिप्ट नेम में डालना है। उसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा तो कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर सारी डिटेल फिल कर लेता हूँ पहले तो। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मैंने सारी बैंक डिटेल डाल दी है। अभी उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा तो इस पे क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद थोड़ी सी लोडिंग लेगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, तो आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। लोडिंग खत्म होने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ पर जितना भी अमाउंट आप सेंड करना चाहते हैं इस वाले बंदे को, वो वाला अमाउंट यहाँ पर डालना है। तो मैं यहाँ पर टेन रुपीज डाल दूंगा। उसके बाद नीचे ऐड अ नोट का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप यहाँ पर वजह लिखना चाहते हैं कि किस वजह से आप ये पैसा भेज रहे हैं तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। अगर नहीं लिखना चाहते तो सीधा यहाँ पर चेक मार्क का ऑप्शन आएगा, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आपको पे का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। पे के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर अपनी यूपीआई आईडी का पिन डालना है। तो हम यहाँ पर हमारी यूपीआई आईडी का पिन डाल देंगे। पिन डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे चेक मार्क का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। चेक मार्क के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद अभी ये प्रोसेसिंग में चला जाएगा। तो दोस्तों आपको थोड़ा वेट करना है जब तक इसकी लोडिंग खत्म नहीं हो जा रही तब तक। तो अभी आप देख सकते हैं अभी इसकी लोडिंग चल रही है, तो अभी हम वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों इसकी लोडिंग खत्म हो चुकी है और हमने यहाँ पर टेन रुपीज सक्सेसफुली सेंड कर दी है दूसरे के बैंक अकाउंट में। तो आप लोग यहाँ पर बैक आ जाएंगे। तो दोस्तों आप जितने भी पैसे सेंड करते हैं उतने सारे पर्सन का नाम यहाँ पर आ जाता है। जैसे कि मैंने अभी इस अकाउंट को पैसे सेंड किए थे तो इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं सक्सेसफुली टेन रुपीज यहाँ पर सेंड हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप गूगल पे के ऐप से पैसे ट्रांसफर कर सकते हो।